हेलो बच्चों, good evening, good evening, good evening. तो आज जो टॉपिक है हमारा, यस, है ना, तो देखो सोशल pharmacy, सोशल pharmacy में चल रहा है प्रिवेंटिव हेल्थ केयर सिस्टम। इसका है आज लेक्चर नंबर टू। कौन सा? यस, लेक्चर नंबर सेकंड, ठीक है, ओके। इसमें हम लोग देखो demography हम लोगों ने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया था प्रीवियस में। इस लेक्चर में हम लोग देखेंगे, बात करेंगे familyplanning की, ठीक। Demography, yes, good evening, good evening. Picture सही है, क्लियर है? हम्म, ओके, चलो भाई, है ना। तो देखो क्या है कि डेमोग्राफिक साइकिल देख लिया था और familyplanning में हम लोगों ने फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम के बारे में बात कर ली थी। इसमें हम लोग थोड़ा Male Reproductive System के बारे में बात करेंगे, क्योंकि जब ये, यस गुड इवनिंग एवरीवन, जब ये चीजें क्लियर होंगी उसके बाद ही आप कॉन्ट्रासेप्टिव या familyplanning के बारे में बात कर सकते हैं, ठीक। चलो भाई थोड़ा सा जानकारी लेते हैं Male Reproductive System के बारे में। तो देखो male reproductive system already well aware है, मींस हाई स्कूल इंटर से पढ़ते चले आ रहे हो रिप्रोडक्टिव सिस्टम में, फिर भी यहाँ पे थोड़ा सा रिवाइज करते हैं। क्या करना है, it consist of two testes. भाई सिंपल सी चीज है, क्या क्या है इसमें देखो, टेस्टीज है, है ना, वास डिफरेंस है, प्रोस्टेट ग्लैंड्स है, ठीक, प्रोस्टेट ग्लैंड्स है, वास डिफरेंस है, यूरिनरी ब्लैडर है, यूरेटर्स हैं, सेमाइनल वेसाइकिल्स हैं, सेमाइनल वेसाइकिल्स हैं, यूरेथ्रा है जो जिसके थ्रू यूरिन पास होता है। यस गुड इवनिंग, है ना। इरेक्टाइल टिश्यूज है जहां पे मींस जो हाईली मस्कुलर होते हैं, जहां पे ज्यादा ब्लड सर्कुलेशन होने से इरेक्टाइल होता है, है? ठीक, चलो, consist of two testes, two vas deferens, ज्यादातर चीजें पेयर में हैं। जो चीजें टेस्टीज, भाई दो टेस्टीज है तो दो टेस्टीज से जो चीज जुड़ी है वो ऑब्वियसली डबल में होंगी यानी पेयर में होंगी। तो दो टेस्टीज, दो वास डिफरेंस, दो सेमाइनल वेसाइकिल। सेमाइनल वेसाइकिल जो फ्लूइड होता है, सीमेन होता है, वो कहां से निकलता है? सेमाइनल वेसाइकिल से। एक सिंगल एक प्रोस्टेट ग्लैंड होती है, ध्यान रहे, एक प्रोस्टेट ग्लैंड मतलब सारी चीजें डबल डबल हैं, लेकिन प्रोस्टेट ग्लैंड की बात करें तो प्रोस्टेट ग्लैंड कैसी है? सिंगल है। ओके, ठीक है। Common ejaculatory duct joining urethra, common ejaculatory duct जिसको हम क्या बोलते हैं, urethra. Okay, exterior organ का कॉल्ड पेनिस, जहां से यूरिन और स्पर्म फाइनली बॉडी से बाहर जाते हैं उसको क्या बोलते हैं, पीनस या penis. Okay, sperm are formed in the testis. Sperm कहां से फॉर्म होते हैं, देखो ये टेस्टिस है, यहीं पे स्पर्म का फॉर्मेशन होता है, यहीं पे स्पर्म का फॉर्मेशन होता है। ठीक, देखो यहां पे स्पर्म फॉर्म फॉर्मेशन होगा और प्रोसेस के थ्रू, इंटरकोर्स के थ्रू स्पर्म यहां से इस तरह से जाते हुए इस तरीके से लाइक दिस, ये देखो इनका ट्रेवलिंग डिस्टेंस कितना रहता है, यहां से खाली स्पर्म जाते हैं, यहां से सीमेन फ्लूइड आता है और आते आते पीनस से इजाकुलेशन होता है। तो ये पूरा प्रोसेस होता है बेसिकली किसका, Male Reproductive System में ड्यूरिंग इंटरकोर्स किस तरीके से स्पर्म, स्पर्म की सिंथेसिस कहां पे हमारी टेस्टिस में होती है और टेस्टिस कहां पे, राइट, टेस्टिस की किस सेल में, टेस्टिस के अंदर पाई जाती हैं लीडिंग सेल्स। इनके बारे में डिटेल में जब हम लोग ह्यूमन एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी पढ़ेंगे तो और ज्यादा डिटेल में बाकायदे सेक्शन के साथ कि किस जगह पे कौन सी सेल्स होती हैं और टेस्टिस में क्या-क्या होता है, वास डिफरेंस में क्या-क्या होता है ना, पीनस के क्या-क्या अंदर पार्ट होते हैं, तो इन सारी चीजों के बारे में डिटेल में हम लोग जानेंगे कहाँ पे, ह्यूमन एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी में। यहाँ हमें सिर्फ चूंकि familyplanning से रिलेटेड तो आपको सिस्टम पता होना चाहिए। जब सिस्टम पता होगा तभी किस कॉन्ट्रासेप्टिव का यानी familyplanning कैसे की जा सकती है तभी क्लियरली एक्सप्लेन किया जा सकता है। ओके, तो एटलीस्ट ये तो पता ही होना चाहिए कि कौन सी चीज पेयर में है, कौन सी चीज सिंगल है। ठीक, चलो भाई, यस, जब ब्लड फ्लो होता है, blood flow into, blood flow into the tissue of penis, जब ब्लड फ्लो होता है टिश्यूज में ड्यूरिंग इंटरकोर्स, जब ब्लड फ्लो होता है, ब्लड सर्कुलेशन बढ़ता है और ब्लड फ्लो होता है तो भाई जैसे देखो कभी भी जब आप लोग एक्सरसाइज करते हो, मतलब जिम जाते हो या दौड़ते हो, तो क्या है, मसल्स वगैरह देखो फूल जाती हैं। क्यों फूल जाती हैं? क्योंकि यहाँ पे ब्लड सर्कुलेशन तेज हो जाता है, राइट। ठीक उसी तरीके से इंटरकोर्स के दौरान यहाँ पे ब्लड सर्कुलेशन बहुत ज्यादा हो जाता है, जिसकी वजह से इसमें इरेक्टाइल फंक्शन आ जाता है, ये थोड़ा सा हार्ड हो जाता है। ओके, यस, थोड़ा सा हार्ड हो जाता है। Firm erect so that penetrate into the vagina. अगर ये हार्ड नहीं होगा तो फिर इंटरकोर्स कंप्लीट नहीं होगा, राइट, जिसकी वजह से वजाइना में बेसिक पेनेट्रेट कर सके, और जब पेनेट्रेट करेगा तभी इससे निकलने जो स्पर्म इधर टेस्टिस में फॉर्मेशन हुआ था वो स्पर्म जब इससे बाहर निकलेंगे तभी जाके वजाइना में डिपॉजिट होंगे। अब फिर जरूरी नहीं है कि स्पर्म के डिपोजिशन से प्रेगनेंसी होती है। स्पर्म अगर फाइनली एग को फर्टिलाइज करता है तभी जाके प्रेगनेंसी होती है, राइट।
On deposition of the sperm get into the uterus, into the fallopian tube. देखो इसीलिए मैंने पढ़ हम लोग Male Reproductive System है लेकिन फीमेल। अब देखो ध्यान से, यहाँ पे, यहाँ पे अब मान लिया यहाँ पे स्पर्म डिपॉजिट हुए, यहाँ पे स्पर्म डिपॉजिट हुए, ठीक, डिपॉजिट हुए। अब उसके बाद स्पर्म की ट्रेवलिंग चालू होगी। कहाँ पे? ये है फैलोपियन ट्यूब। स्पर्म की ट्रेवलिंग फैलोपियन ट्यूब में, इधर एग आएँगे फैलोपियन ट्यूब में, यहीं पे फर्टिलाइजेशन होगा। मतलब फर्टिलाइजेशन के लिए इधर से एग और इधर से स्पर्म, दोनों चीजें चाहिए होंगी, ठीक। दो में से एक हुआ तो फर्टिलाइजेशन फाइनली नहीं होगा। ओके, हम्म, ठीक। आई होप कि चीजें क्लियर हो रही होंगी। Once the sperm enters the transparent membrane round ovum, alter and prevent the entry of other sperm. देखो एक चीज और कि एक बार, एक बार अगर यहाँ पे स्पर्म आ गया, यहाँ पे, ठीक, यहाँ पे सिस्टम होता है, ये स्पर्म इधर से ट्रेवल करता है फेलोपियन ट्यूब में, यहाँ पे ओवा है, एक स्पर्म ने अगर इसको फर्टिलाइज कर दिया, यहाँ पे सिंगल एंट्री खाली, सिर्फ और सिर्फ एक एंट्री होती है। अगर एक स्पर्म ने इसको फर्टिलाइज कर दिया, उसके बाद दूसरा स्पर्म कितनी भी ताकत लगा ले इसके अंदर नहीं जा पाएगा, क्योंकि इसके अंदर जो शील्ड होती है, एक तरह की, एक तरह की मेम्ब्रेन होती है, एक स्पर्म अगर चला गया तो दोबारा नहीं। इसीलिए ये क्या होता है, एक ही स्पर्म से फर्टिलाइज होता है। ऐसा नहीं कि मिलियंस में स्पर्म जाते हैं तो सारे के सारे फर्टिलाइज कर देंगे, बराबर, एक, एक के बाद दूसरा नहीं करेगा, ठीक। हाँ, अब अगर, अगर स्पर्म नहीं, मींस स्पर्म आया और ओवा नहीं मिला तब क्या होगा? वंस द स्पर्म गेट, ठीक है, deposited sperm may be remain alive 24 hours, even more time in some cases. अब देखो ध्यान से, एक केस बनता है, केस ऐसा बना कि मान लिया यहाँ से स्पर्म आए, यहाँ से स्पर्म आ गए, ठीक, कोई दिक्कत नहीं, यहाँ से स्पर्म आए। अब उस समय पे यहाँ पे कोई ओवा नहीं है, तो ये स्पर्म 12 घंटे मींस 12 आवर्स या इससे ज्यादा समय तक यहाँ पे अलाइव मींस जिंदा रहेंगे। उस दौरान अगर ओवा के साथ फर्टिलाइजेशन हुआ तो प्रेगनेंसी पॉसिबल है। मींस ऐसा नहीं है कि तुरंत ओवा के साथ फर्टिलाइज, मींस 12 घंटे तक ये कोशिश कर सकता है फर्टिलाइज करने की, तो 12 घंटे तक वजाइनल, वजाइनल एटमॉस्फेयर में स्पर्म क्या अलाइव रह सकता है, ठीक है। Okay, ripe ovum remains the capable fertilize about 12 hours. और यहाँ पे अगर मान लिया एक केस और है।
यहाँ पे अगर ओवा है, ओवा कितना अलाइव रहेगा? 12 घंटे तक। मींस यहाँ पे ओवुलेशन अगर होता है और 12 घंटे के अंदर, ये आवाज आ रही कि नहीं मेरी, चीजें कुछ समझ में आ रही कि नहीं? देखो क्या है, थोड़ा सा झिझक होती है बच्चों में, लेकिन इसको टॉपिक को सिर्फ टॉपिक समझ के पढ़ो तो झिझक नहीं होगी पढ़ने में। भाई आफ्टर ऑल अब तो तुम लोग वैसे भी बड़े हो गए हो, अब तो छोटी क्लासेस में भी रिप्रोडक्टिव सिस्टम पढ़ाया जाता है और एग्जाम में सबसे ज्यादा पूछा जाता है, राइट। और यहाँ तो पढ़ रहे हो, अभी बाहर जाके फार्मासिस्ट बन रहे हो तो बाहर जाके लोगों को ये चीजें समझानी पड़ेगी, तब क्या करोगे? ठीक, वॉइस क्लियर है कि नहीं ये बताओ। ओके, अगर ओवा यहाँ पे है, ओवा अगर यहाँ पे है इन केस और स्पर्म नहीं मिला तो 12 घंटे तक अगर स्पर्म मिल गया इसको तो भी फर्टिलाइजेशन के चांसेस बनते हैं। Okay, functioning all these organs mechanism depends on the hormone secreted by anterior lobe of pituitary. Okay, well clear, ठीक है, है ना। Glands and sex gland, ovary, female, भाई देखो जितनी भी आपकी जो भी गोनैड्स हैं, हार्मोन सिक्रीशन पे सब कुछ डिपेंड करता है। मींस हार्मोनल बैलेंस किस तरीके से है, किस हिसाब से है, उसी से सारा का सारा। भाई जो contraceptives यूज होते हैं familyplanning के लिए, familyplanning में क्या है, बच्चा चाहिए या नहीं चाहिए, बस सिंपल सी चीज यही है, है ना। मींस प्रेगनेंसी कंसीव करनी है या नहीं करनी है, सिर्फ यही बात होती है familyplanning में, और कहीं कुछ नहीं, है ना। तो उसके लिए फीमेल और Male Reproductive System के बारे में बात करनी जरूरी थी, वो हम लोगों ने थोड़ा सा ब्रीफ कर लिया। अब बात करते हैं कॉन्ट्रासेप्टिव मेजर्स की। ये चीजें जब तुमको खुद जानकारी रहेगी तभी तो दूसरे को बता पाओगे। भाई सोच के देखो, बहुत सारी ऐसी डिलीवरी है, मेजर डिलीवरी जो मेल करते हैं, मीन्स मेजर मेजर ऑपरेशंस। अब वो अगर कहने लगे नहीं भाई कोई हम फीमेल का ऑपरेशन नहीं करेंगे, हम फीमेल की डिलीवरी नहीं करेंगे, या कोई बहुत सारी ऐसी फीमेल डॉक्टर्स होती हैं जो मेल के प्राइवेट पार्ट्स का ट्रीटमेंट करते हैं, अगर ये झिझक उनमें भी होगी तो लोग सही नहीं हो पाएँगे, बराबर। तो ये प्रोफेशन है, प्रोफेशनल की तरह तुम्हें पढ़ना है, तुम्हें जानकारी चाहिए, कल को ये जानकारी डिलीवर करनी है दूसरों को, इसलिए जानना जरूरी है। These are the method used to prevent the pregnancy और प्लान प्रेगनेंसी। तो familyplanning का सिंपल सा मतलब कॉन्ट्रासेप्टिव मेजर्स का यही है कि प्रेगनेंसी नहीं करनी या प्रेगनेंसी प्लान करनी है। Okay, the basis of using these method having the sexual pleasure pregnancy is avoided. Means sexual pleasure चाहिए लेकिन प्रेगनेंसी नहीं चाहिए, ये दो चीजें है ना भाई। जाहिर सी बात है कि एक समय के साथ साथ हर चीज की रिक्वायरमेंट होती है बॉडी की, तो सेक्सुअल प्लेजर तो चाहिए लेकिन उसके साथ प्रेगनेंसी नहीं चाहिए, तो उसके लिए क्या कॉन्ट्रासेप्टिव मेजर्स का इस्तेमाल करना पड़ता है। ठीक, तो कुछ मेथड्स हैं जैसे रिदम मेथड।
रिदम मेथड में इसमें कुछ नहीं यूज करते, सिर्फ सेफ पीरियड का नॉलेज होना चाहिए। सेफ पीरियड के लिए मेंस्ट्रुएशन का नॉलेज होना चाहिए। ओके, फिर Coitus Interruptus है ना, इसके बारे में भी बात करेंगे। इसमें भी किसी इंस्ट्रूमेंट या किसी डिवाइस का यूज नहीं करते। Chemical Contraceptives, यहाँ पे केमिकल्स का इस्तेमाल करते हैं। Mechanical Contraceptives, यहाँ पे मैकेनिकल कॉन्डोम्स वगैरह का इस्तेमाल करते हैं। ओरल contraceptives में ओरल पिल्स का इस्तेमाल करते हैं। स्टरलाइजेशन की बात करें तो कंप्लीट स्टरलाइजेशन मतलब जिसको बोलते हैं हिंदी में नसबंदी करा देते हैं, है ना। तो ये सारी चीजें मेजर्स हैं, इनके बारे में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। यस, सबसे पहले rhythm method using safe period. Safe period जानने के लिए देखो बहुत सही तरीका होता है, लेकिन उसके लिए आपके पास एटलीस्ट मेंस्ट्रुअल साइकिल का मेंस्ट्रुअल साइकिल का कंप्लीट डेटा होना चाहिए, एटलीस्ट वन ईयर का, एक साल का लगभग डेटा होना चाहिए आपके पास, तभी आप सेफ पीरियड कैलकुलेट कर सकते हो। क्यों? क्योंकि भाई जाहिर सी बात है मेंसेस कभी-कभी इर्रेगुलर होते हैं, और अगर इर्रेगुलर हुए तो किसी में कितने ज्यादा इर्रेगुलर हैं, भाई आप अपने बारे में तो बता सकते हो। भाई अगर कोई फीमेल है तो अपने बारे में तो बता सकती है कि उसके मेंसेस कितने इर्रेगुलर हैं, लेकिन कोई आपसे पूछने आए, आप फार्मासिस्ट हो, आपसे कॉन्ट्रासेप्टिव मेजर्स के बारे में बात करने आए कि भाई हमको सेफ पीरियड बता के दो, तो जाहिर सी बात आप किसी और के बारे में उसके कितने इर्रेगुलर हैं उसका आपके पास रिकॉर्ड होना चाहिए, तभी आप बता पाओगे, right. Every sexual intercourse does not lead pregnancy. Simple सी चीज है, जितने बार सेक्स किया जाता है जरूरी नहीं कि हर बार प्रेगनेंसी ही हो, राइट, हर बार हो। Pregnancy occurs when both ovum and sperm available in the matured state. कब होगी प्रेगनेंसी? जब ओवम, फीमेल का ओवम और मेल का स्पर्म, मेल का स्पर्म और फीमेल का ओवम, जब ये दोनों मिलते हैं तभी प्रेगनेंसी होती है। और जरूरी नहीं कि हर बार सेक्स करने पे ये दोनों मिले, ओके। और ये कैसे होने चाहिए? मैच्योर्ड होना चाहिए। ऐसा नहीं है ओवम मिले, मतलब ऐसा नहीं कि ओवम ही नहीं निकले, निकले लेकिन मैच्योर्ड नहीं है तो भी प्रेगनेंसी नहीं होगी। Matured ovum release during each menstrual cycle, हर मेंस्ट्रुअल साइकिल में मैच्योर्ड ओवम रिलीज होते हैं। Ovulation occurs approx fourteenth day, तो जो फोर्टीन्थ डे होता है इस वक्त मैच्योर्ड ओवम क्या है, मैच्योर हो जाता है और मैच्योर होके बाहर आ जाता है। अब अगर इस समय इसको स्पर्म मिल जाए तो फर्टिलाइजेशन के चांसेस सबसे ज्यादा होते हैं। फोर्टीन्थ डे के बाद, अब फोर्टीन्थ डे कहां से काउंट करोगे भाई? जब से मेंसेस पीरियड शुरू हुए वो पहला दिन, भाई लगभग पांच दिन मेंसेस का के माने जाते हैं, है ना। पांच दिन से लेके फोर्टीन्थ डे, वन से लेके फोर्टीन्थ डे, यानी इस, इस दिन तक क्या होता है, फर्टिलाइज मींस ओवम मैच्योर्ड होके बाहर आ जाता है। Women is the potentially fertile only two days before ovulation. During the sperm capacity, the day ovulation, one day after ovulation, egg is still fertilized. जिस वक्त ये फर्टिलाइज होने वाला है, मींस मैच्योर होने वाला है, उसके दो दिन पहले और एक दिन बाद बहुत सारे लोग हैं जिनको मींस कंसीविंग नहीं होती, प्रेगनेंसी की प्रॉब्लम होती है, तो वहां पे ये फार्मूले की अगर इस दौरान इंटरकोर्स किया जाए, इस ड्यूरेशन में इंटरकोर्स किया जाए, तो सबसे ज्यादा चांसेस होते हैं कंसीव करने के, राइट। अभी और भी बहुत सारी चीजें पता चलेंगी। Due to variation the total period of the menstruation cycle, it can be said ninth to eighteenth day of the menstruation, it is the fertile phase. देखो जिस दिन से ये नाइन्थ और एटीन्थ डे क्या है, ध्यान से समझो। पहला दिन ये मेंस्ट्रुअल साइकिल का फर्स्ट डे, ठीक, फर्स्ट डे से लेके नाइन्थ डे, नाइन्थ से लेके फोर्टीन्थ डे, ये नाइनटीन डे, ठीक, इस तरीके से देखो यहां से ये पांच दिन शुरू में, ध्यान से समझो चीजों को, एक से लेके पांच दिन ये पीरियड होते हैं जिसको बोलते हैं ब्लीडिंग पीरियड। क्या बोलते हैं? ब्लीडिंग पीरियड, ठीक। इस वक्त ब्लीडिंग की ब्लीडिंग होती है। उसके बाद पांच से लेके नौ दिन, ये नौ क्या आठ दिन, ये होते हैं safe period. Safe period means इस टाइम पे इंटरकोर्स करने से प्रेगनेंसी के चांसेस नहीं होते, इसको हम बोलते हैं सेफ पीरियड। और नौ से लेके नौ से लेके उन्नीस दिन तक, नाइन से लेके नाइनटीन डेज तक या एटीन डेज तक कह सकते हो, नौ से लेके अट्ठारह दिन तक, ये होते हैं सबसे ज्यादा फर्टाइल फेज। सबसे ज्यादा फर्टाइल फेज इसी वक्त ओवम का ओवुलेशन, मींस ओवुलेशन के हफ्ते भर पहले और ओवुलेशन के हफ्ते भर बाद, ये पीरियड सबसे ज्यादा फर्टाइल माना जाता है। और एक से लेके एक से लेके आठ दिन तक, मींस मेंसेस स्टार्ट होने से पहले दिन से लेके आठ दिन तक ये इनफर्टाइल फेज होता है। इस दौरान इंटरकोर्स करने से प्रेगनेंसी नहीं होती है, सेफेस्ट पीरियड माना जाता है इसको, राइट। तो अगर कोई आता है आपके पास और ये पूछना चाहता है कि भाई कोई भी भाई फैमिली कपल्स है, शुरुआत में नई नई शादी होती है, प्रिकॉशंस नहीं यूज करना चाहते, तो उस केस में आप ये फॉर्मूला बता सकते हो। Okay, it is not desired expected that the sexual intercourse, means अगर प्रेगनेंसी नहीं चाहिए तो इंटरकोर्स सेफ पीरियड में।
Clear? Remaining days of the cycle consider the safe period. तो कहने का मतलब 9 से लेके 18 दिन, 9 से लेके 18 दिन तक होता है most fertile phase. Most fertile phase means इस दौरान सबसे ज्यादा चांसेस कंसीविंग के होते हैं, 9 से 18। बाकी के जितने दिन होते हैं वो सारे के सारे डेज कैसे होते हैं, उनको सेफ पीरियड माना जाता है। तो 1 से 8 और 19 से 28 मींस इधर क्या हो गए, देखो सेफ पीरियड की बात करें तो मेंसेस स्टार्ट होने से लेके 8 दिन तक सेफ पीरियड, ठीक, और इधर 19 तारीख से लेके 28 तारीख तक सेफ पीरियड, मींस 19वां दिन से लेके 28वां दिन, 19 से 28 दिन तक सेफ पीरियड। तो बीच में क्या बचा, बीच में तुम्हारे पास बच रहा है 9 से लेके 18, नाइन्थ डे से एटीन्थ डे। अब ध्यान से देखो, नाइन्थ डे से एटीन्थ डे तक बचता है, तो ये वो दिन होते हैं जो मोस्ट फर्टाइल होते हैं, ठीक। बाकी ये जो दोनों हैं ये सेफ होते हैं, 1 से 8 और 19 से 28 इनको सेफ पीरियड कहा जाता है। तो बेसिक जानकारी फार्मासिस्ट को होनी चाहिए। और सबसे बड़ी चीज देखो, जानकारी के साथ साथ ये तुम्हारे एग्जाम के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है। ये मेथड सेफ पीरियड मेथड या रिदम मेथड कई बार एग्जाम्स में पूछा गया है। प्रीवियस ईयर्स के पेपर में मैं एक दो दिन में आप लोगों को प्रीवियस ईयर के पेपर दिखाने वाला हूं, ठीक। कर्नाटका बोर्ड के भी दिखाऊंगा आपको, राजस्थान बोर्ड के भी दिखाऊंगा, यूपीबीटी के भी दिखाऊंगा, राइट, और आरजीपीवी के भी दिखाऊंगा, ठीक है। चलो भाई आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है determination of fertile phase. Fertile phase determine करने के तरीके, तो देखो दो तरीके हैं फर्टाइल फेज के। एक तो हो गया कैलेंडर मेथड, जो हमने अभी बात करी, कैलेंडर मेथड कि भाई 1 से लेके 8 दिन तक सेफ है और इधर 19 से लेके 28 दिन तक सेफ है, ठीक। बीच में अनसेफ पीरियड कौन सा है, अनसेफ पीरियड 9 से लेके एटीन्थ डे, ये क्या है, अनसेफ। और ये कौन सा है, ये है सेफ पीरियड, ठीक। ये कौन सा है, सेफ पीरियड। एक तो ये तरीका हो गया कैलेंडर मेथड। दूसरा होता है waking temperature method. Waking temperature method, इस टेम्प, इस मेथड का इस्तेमाल ज्यादातर जानवर करते हैं। जानवरों में, जानवरों में टेम्परेचर टच करके, जानवर टच करके समझ जाते हैं कि मींस ये फर्टाइल है कि नहीं जानवर, है ना। तो इवन इंसान के केस में भी ये तरीका, लेकिन इसके लिए एक साल का डेटा इसमें भी चाहिए। Second method, time of ovulation determine on the basis of, actually जब हार्मोन रिलीज होते हैं फोर्टीन्थ डे पे ओवुलेशन होता है, फोर्टीन्थ डे पे ओवुलेशन होता है, और ओवुलेशन जिस वक्त होने लगता है उस समय एस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरॉन का लेवल हाई हो जाता है, ठीक।
ठीक, उसकी वजह से बॉडी का टेम्परेचर बढ़ जाता है। तो अगर डेली मॉर्निंग में उठ के टेम्परेचर लिया जाए, तो अगर आप लोग भी कोई भी फीमेल अगर इसको चेक करना चाहे तो जब मीन्स 28 दिन, मैं कहता हूं कि 28 दिन देखने की जरूरत नहीं है आपको, सिर्फ एक से ले नौ से लेके 18 दिन तक, देखो एक से टेम्परेचर काउंट करना शुरू करो, चार्ट बना लो 28 दिन के लिए, देखोगे कि 9 दिन से लेके 18 के बीच में बॉडी का टेम्परेचर मॉर्निंग में बढ़ा हुआ मिलेगा। और सबसे ज्यादा किस दिन होगा? फोर्टीन्थ डे पे होगा, उसी दिन ओवुलेशन होता है। लेकिन इसको कोई और नहीं बता सकता, फीमेल खुद खुद ही चेक कर सकती है, राइट। तो इसको बोलते हैं टेम्परेचर मेथड। तो second method, time of ovulation determine on the basis of body temperature. The basal temperature of the women varies rhythmically during the menstrual cycle forms the distinct pattern, अलग अलग पैटर्न से, है ना। इमीडिएटली आफ्टर अवेकिंग मींस सुबह मॉर्निंग में जब भी उठते हैं बॉडी टेम्परेचर नोटेड, क्यों? क्योंकि बेसल बॉडी टेम्परेचर बढ़ जाता है। डेली अगर नोट किया जाए कई महीने तक तो एक पैटर्न बन के आएगा, एक चार्ट पैटर्न बन के आएगा, जिसकी वजह से पॉसिबल ओवुलेशन टाइम कब है वो निकाला जा सकता है। अगर पूरे साल का या छह महीने का डेटा निकाल लो तो उस टेम्परेचर के बेस पे आप प्रिडिक्ट कर सकते हो कि इस दिन ओवुलेशन होगा, इस टाइम पे ओवुलेशन होगा, राइट। तो बॉडी टेम्परेचर देख के, बॉडी टेम्परेचर चेक करके आप बता सकते हो कि कोई फीमेल फर्टाइल फेज चल रहा है उनका, मीन सेफ टाइम चल रहा है या अनसेफ टाइम चल रहा है। Got it? सिर्फ only on the basis of temperature. तो बॉडी का टेम्परेचर भी बहुत सारी चीजों के बारे में जानकारी देता है। क्लियर? चलो भाई, फर्टाइल फेज डिटरमाइन हो गया। अब आता है coitus phase. Coitus phase interruptus, देखो काफी टफ है इसमें। यूजुअली क्या है और बहुत सेफ नहीं माना जाता। इसमें जिस वक्त इंटरकोर्स किया जाता है तो at time of ejection, at time of ejection penis को वजाइना से बाहर निकाल लिया। मींस जो टेक ऑफ करते हैं, जो, जो, स्पर्म है, स्पर्म जो वजाइना के अंदर डिपॉजिट करते हैं, तो उस वो टाइम इजेक्शन के टाइम के पहले पेनिस को वजाइना से बाहर कर लेते हैं, जिसकी वजह से स्पर्म अंदर नहीं जाता है और प्रेगनेंसी ना होने के चांसेस ज्यादा रहते हैं। लेकिन इसको सेफ नहीं माना जाता, सिर्फ इसलिए क्योंकि ड्यूरिंग इंटरकोर्स भी कुछ स्पर्म होते हैं, कहते हैं ना लीक करके अंदर चले गए, तो प्रेगनेंसी हो सकती है, लेकिन काफी हद तक इसका इस्तेमाल भी करते हैं। It is the one of the oldest method birth control. पहले के जमाने में इस मेथड का इस्तेमाल किया जाता था। It is popularly known as the withdrawal method. इसको क्या बोलते हैं? विड्रॉल मेथड बोलते हैं।
Yes Deepak. Uh, in this method the sexual intercourse is started when the male is about to ejaculate. Penis is withdrawn from the vagina. Means जब इंटरकोर्स स्टार्ट होता है और मेल पार्टनर अगर इजाकुलेशन के टाइम पे अगर पेनिस को वजाइना के बाहर कर ले, मींस स्पर्म का इजाकुले इजेक्शन वजाइना के अंदर नहीं होता है, तो यहाँ पे भी प्रेगनेंसी से बचा जा सकता है। एडवांटेज क्या है? एडवांटेज यही है कि कोई अप्लायंसेस का इस्तेमाल इसमें नहीं करते। डिसएडवांटेज क्या है? Not reliable method because spermatozoa may enter vagina although the coitus, है ना, जा सकते हैं अंदर। दूसरा, इंटरप्शन फॉलोइंग रीजन जो है सही नहीं है। क्यों? क्योंकि escape the drop semen containing spermatozoa before ejaculation, कुछ ड्रॉप सीमेन की वजाइना के अंदर जा सकती हैं ड्यूरिंग इंटरकोर्स, जिसको मैंने कहा नाम दिया लीकेज, इजाकुलेशन इन स्टेज, है ना। दूसरा, बहुत सारे लोग हैं जो मीन्स अगर कंट्रोल नहीं है, अगर कंट्रोल नहीं है तो काफी टफ मेथड है withdrawal penis in the time, means उस वक्त इजाकुलेशन के टाइम पे इस मेथड को अप्लाई करना। Ejaculation at the close enough external intercourse organ of the woman. Withdrawal of the penis can be extremely frustrating and unsatisfying. Means काफी फ्रस्ट्रेटिंग है और काफी अनसेटिस्फाइंग है। मींस इंटरकोर्स जो सेटिस्फाई या प्लेजर के लिए किया जाता है वो प्लेजर यहाँ पे नहीं मिलता, जिसकी वजह से फ्रस्ट्रेशन और अनसेटिस्फाइंग सा फील होता है। नेक्स्ट आता है Chemical Contraceptives. Chemical contraceptives काफी ठीक ठाक है। इसमें बेसिकली पेस्ट और जेलीज का इस्तेमाल करते हैं। पेस्ट और जेलीज वजाइना के अंदर एक एप्लीकेटर मींस एक डिवाइस का इस्तेमाल करके, डिवाइस का इस्तेमाल करके पेस्ट या जेली को वजाइना के अंदर फिट कर देते हैं यूट्रस के माउथ पे। यूट्रस के माउथ पे एक अप्लीकेटर का इस्तेमाल करके, अप्लीकेटर मतलब एक डिवाइस का इस्तेमाल करके जिसमें फंसा के और वजाइना के अंदर यूट्रस के मुंह पे लगा देते हैं, जिसकी वजह से वहां पे जब स्पर्म जाता है तो स्पर्म किल हो जाता है, मर जाता है और वो यूट्रस के अंदर पहुंच नहीं पाएगा। जब यूट्रस नहीं पहुंचेगा तो फेलोपियन ट्यूब में जो एग है वो उसका फर्टिलाइजेशन नहीं कर पाएगा। दूसरा, सॉल्युबल टैबलेट या पेसेसरीज, बहुत सारी पेसेसरीज हैं, बहुत सारी सॉल्युबल टैबलेट्स हैं जो इंटरकोर्स के पांच मिनट पहले वजाइना में लगभग यूज की जाती हैं, यानी five minutes before the intercourse the tablet melts, जिसकी वजह से बॉडी टेम्परेचर की वजह से टैबलेट मेल्ट हो जाती हैं और वो जो केमिकल है वो पूरे वजाइनल माउथ, यूट्रस के माउथ पे फैल जाता है, जिसकी वजह से उस एरिया में स्पर्म जैसे जाएगा तो स्पर्म क्या डेड हो जाएगा, किल हो जाएगा। एरोसॉल या फोम मेथड है।
वजाइना में पांच मिनट पहले इंटरकोर्स के फोम अप्लाई कर दिया जाता है। तो ये सारे जो मेथड्स हैं इंडिया में बहुत कम इस्तेमाल होते हैं, ज्यादातर ये विदेशी हैं, लेकिन यह है कि जानकारी तो आपको होनी चाहिए, आज नहीं तो कल ये मेथड भी आएंगे, राइट। ओके, फिर नेक्स्ट मेथड, हाँ एडवांटेज क्या है भाई इसके, केमिकल मेथड के advantage. These are the easy obtain simple use. भाई जाहिर सी बात इसमें कुछ नहीं करना है, एप्लीकेटर, एप्लीकेटर से सिर्फ कुछ नहीं, कोई भी केमिकल हो यूट्रस के मुंह पे रख दो, जिसकी वजह से बॉडी टेम्परेचर पे वो स्प्रेड हो जाएगा और इस एरिया में जैसे ही कोई स्पर्म आएगा वो किल हो जाएगा, जिसकी वजह से आगे जो फेलोपियन ट्यूब है, फेलोपियन ट्यूब में एग का फर्टिलाइजेशन नहीं कर पाएगा, मींस जो रास्ता ट्रेवल करना है वहां तक ट्रेवल नहीं हो पाएगा, राइट। तो दूसरा आता है लास्ट मैकेनिक, लास्ट का Mechanical Contraceptives जो वाइडली एक्सेप्टेड है और इंडिया में भी खूब इस्तेमाल होता है। इसमें क्या है भाई, Condom मेथड्स है, डायाफ्राम हो गया, कैप हो गया, यू आईयूडी हो गया, इंट्रा यूटेराइन डिवाइस, जिसमें से जो पहला और थर्ड मेथड है ये सबसे ज्यादा वाइडली एक्सेप्टेड है, लोगों को जानकारी भी इसके बारे में सबसे ज्यादा है। Condom कैसे इस्तेमाल करते हैं बताने की जरूरत नहीं है कि है, it is the put on the penis, है ना, पेनिस पे इसको क्या है सिंपली पहना देते हैं, राइट, जिसकी वजह से होगा क्या, इजाकुलेशन के टाइम पे जो स्पर्म होंगे वो स्पर्म इसी Condom पे रह जाएंगे और उनका जो इजाकुलेशन है, उनका जो डिपोजिशन है वो वजाइना के अंदर नहीं जाएगा, प्रेगनेंसी नहीं होगी। ठीक, एडवांटेज बहुत इजी यूज है, बहुत दूसरा सस्ता है, और सबसे बड़ी चीज कि अगर किसी पार्टनर के साथ आप इंटरकोर्स कर रहे हो और उसको अगर एड्स है या कोई भी सेक्सुअल ट्रांसमिटेड डिजीज है तो उससे आपकी बचत हो जाएगी, वो आपको नहीं होने पाएगी। Disadvantage, condom makes the way enjoyment intercourse. कहने का मतलब इसका डिसएडवांटेज एक ही है कि फील आने में, मींस डायरेक्ट टच ना मिलने की वजह से बहुत लोगों को प्लेजर में प्रॉब्लम, मींस प्लेजर नहीं मिलता है प्रॉपर, जिस चीज के लिए जो प्लेजर के लिए इंटरकोर्स करते हैं, राइट। तो दूसरा, ज्यादा प्रेशर पड़ने पे बस्ट होने के, फटने के चांसेस हैं, इसकी वजह से कंसीविंग हो सकती है। दूसरा है diaphragm cap method. Diaphragm cap method कुछ नहीं, ये दोनों चीजें, कैप भी वजाइना के ऊपर रख दी जाती है और डायाफ्राम भी वजाइना के ऊपर, कि जिसकी वजह से ड्यूरिंग इंटरकोर्स कैप और डायाफ्राम के ऊपर स्पर्म रह जाते हैं तो यूट्रस तक नहीं पहुंचते हैं। ठीक, नेक्स्ट आता है intra uterine device. Intra uterine device जैसे कॉपर टी वगैरह है, है ना, जो सबसे ज्यादा वाइडली एक्सेप्टेड है अपने लोगों के यहाँ कि अगर पहला बच्चा हो जाता है तो ज्यादातर फीमेल्स, इवन डॉक्टर खुद सजेस्ट करती हैं कि आईयूडी इंट्रा यूट्राइन डिवाइस लगाने के लिए पांच, ढाई साल, पांच साल, दस साल के लिए आती है कि जब भी आपको कंसीविंग का की इच्छा है उस वक्त इसको बीच में भी निकलवाया जा सकता है। ऐसा नहीं कि दस साल के लिए आपने लगवा लिया तो दस साल तक प्रेगनेंसी नहीं हो सकती। जब चाहो, छह महीने बाद चाहो, दो महीने बाद चाहो, दो साल बाद चाहो, इसको निकलवाया जा सकता है। तो सेफेस्ट, सेफेस्ट मेथड होता है। These are the place within the uterus and high reliable. Uterus के अंदर प्लेस कर दिया जाता है, ठीक। वेरियस इंट्रायूटेराइन डिवाइस इंक्लूड्स जैसे लिप्पे लूप्स, है ना, एक लूप टाइप का होता है। दूसरा डबल कॉयल है, है ना, स्पाइरल है, कॉपर टी है जो लोग काफी हद तक जानते हैं। Influence of an IUD foreign body on the reproductive tract has been investigated in variety of the animals. बहुत सारे एनिमल्स में भाई होता क्या है कि यूट्रस के अंदर मान लिया कि आईयूडी लगी हुई है तो एक फॉरेन बॉडी की तरह ट्रैक करेगी जहां पे स्पर्म इसके बाद इसके अंदर जा ही नहीं पाएगा। ना जाने की वजह से देखो क्या है दीपक, यहाँ पे कोई वो सेक्सुअल डॉक्टर्स तो है नहीं, है ना, कि ऐसे इश्यूज के बारे में बताऊं। टॉपिक से रिलेटेड चीजें हैं जो तुम्हारे काम की चीजें हैं, इसमें कोई भी डाउट होने के कोई गुंजाइश नहीं है। जितनी चीजें पढ़ा रहा हूं बस वही चीजें पूछी जाएंगी। अब उसके अंदर डीप में जाके क्या होता है, तुम्हारा पार्टनर क्या चाहता है, तुम क्या चाहते हो, इसके लिए सेक्सुअल डॉक्टर से मिलो, ज्यादा अच्छा है, है ना। मेरे पास टॉपिक से रिगार्डिंग कोई कंफ्यूजन है तो वो मैं जरूर बता दूंगा। Okay, one possibility of their mechanism और एक्शन इम्प्लांटेशन फेल्योर। तो जिसकी वजह से होगा क्या, इन केस, इन केस भाई क्या हुआ कि जो यूट्रस है, जो ये यूट्रस है, है ना, यूट्रस में ऑलरेडी आईयूडी लगी हुई है, इंट्रा यूट्राइन डिवाइस पहले से लगी है, ठीक। यहां पे ये माना जाता है कि इस भाई फाइनली भाई कोई एग है, स्पर्म से जब फर्टिलाइज होता है जाइगोट बना, इसका इम्प्लांटेशन होता है कहां पे, यूट्रस के अंदर, यूट्रस के अंदर। लेकिन यूट्रस में तो ऑलरेडी इम्प्लांट है, ऑलरेडी इम्प्लांट है, तो पहली, पहले चांसेस तो स्पर्म ही नहीं जाएंगे, यहां पे फर्टिलाइजेशन नहीं हुआ। दूसरा, अगर इन केस कोई स्पर्म बदमाश निकला और यहां पे फर्टिलाइजेशन कर दिया तो उसका इम्प्लांटेशन यूट्रस में नहीं होगा, जिसकी वजह से प्रेगनेंसी नहीं होगी, राइट।
ठीक। तो observe that IUD have no effect on the ovulation in case of human beings. तो जो ओवुलेशन है, मेंस्ट्रुअल साइकिल्स हैं, उन पे किसी तरह का कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। IUD produce endometrial changes mainly their area immediately beneath the device. Endometrium क्या? एंडोमेट्रियम होती है inner wall of the, inner wall of the ure, या, urinary, sorry, you, हाँ, हम्म, endometrium behavior, endometrium changes mainly the area immediately beneath the device make unable to implant the zygote which get expelled, है ना। यस, तो यूट्रस की जो अंदर की वॉल होती है, यूट्रस की जो अंदर की वॉल होती है, तो यूट्रस की अंदर की जो वॉल है जहां पे इम्प्लांट होता है उसी को बोलते हैं एंडोमेट्रियम, एंडोमेट्रियम। और ये एंडोमेट्रियम काफी थिक हो जाती है इम्प्लांटेशन से पहले, क्योंकि इसी एंडोमेट्रियम के किसी पार्ट पे जाइगोट आके फिक्स हो जाएगा, स्टिक हो जाएगा, और 9 महीने तक बच्चा यहीं स्टिक रहता है, यहीं पे स्टिक रहता है इसी एंडोमेट्रियम पे, किसके? यूट्रस की, राइट। कॉपर्टी की बात करें इसी में, now widely medicated, tail nylon thread type की होती है, बाद में जब निकालना होता है तो वही थ्रेड पकड़ के खींच लेते हैं, राइट। तो इसका इस्तेमाल करते हैं, इसको बोलते हैं आईयूडी, जो इंडिया के अंदर सबसे ज्यादा इस्तेमाल होने वाली चीजें हैं। एडवांटेज क्या है? सस्ती पड़ती है, हजार बारह सौ में लग जाती है और 10 साल के लिए फुर्सत हो जाती है लोगों को। Once fitted these are effective for years together the sexual pleasure, उसका आराम से सेक्सुअल प्लेजर्स ले और प्रेगनेंसी में कोई फर्क नहीं पड़ेगा। डिसएडवांटेज, आईयूडी के कुछ साइड इफेक्ट होते हैं। शुरुआत में मेंसेस 1-2 महीने इरेगुलर होते हैं, ब्लीडिंग में कभी ज्यादा ब्लीडिंग कभी कम ब्लीडिंग होती है, बैक पेन हो सकता है। कभी-कभी होता क्या है कि प्रॉब्लम ये आती है कि ये जो आईयूडी होती है ये यूरे मीन्स यूट्रस के और अंदर की तरफ चली जाती है, जिसकी वजह से कई बार ऑपरेशन करके निकालना पड़ता है। Occasionally it may be cause cancer. कभी-कभी कुछ ऐसे, भाई जाहिर सी बात है मेटेलिक बनी है, अगर अच्छी क्वालिटी की नहीं हुई, लोगों ने सस्ती क्वालिटी की लगा ली, तो वो क्या करती है, कैंसर कॉज कर सकती है, अंदर घाव हो सकता है, राइट। तो हमेशा इन चीजों को अच्छी क्वालिटी की ही लगाना चाहिए। फिर ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव की बात करें, oral contraceptive means hormonal pills होती हैं। हार्मोनल पिल्स होती हैं, ये डेली खानी पड़ती हैं। इसमें पिल्स का है कि एस्ट्रोजन, एस्ट्रोजन या प्रोजेस्टेरॉन की बनी हुई होती है, उसके लेवल को कंट्रोल करती हैं, ठीक। और ये डेली, मतलब एक बार शुरू कर दिया तो फिर इसको डेली खाना है।
One pills per day starting from the fifth day of the menstruation, means पांचवें दिन से। तो उसके हिसाब से फिर इंटरकोर्स किया करने के बाद मींस प्रेगनेंसी के चांसेस ना के बराबर होते हैं। Progesterone, estrogen, steroid taken by women in the form of tablet change her body chemistry, make them unable to ovulate. ये खाने से ओवुलेशन नहीं होगा, ओवुलेशन नहीं होगा तो फर्टिलाइजेशन नहीं होगा। ओके, तो इस तरीके से ये कुछ और पॉसिबल मैकेनिज्म है, जैसे formation of very thin endometrium, unable to grow the fertilise ovum. कुछ और मैकेनिज्म में क्या, जो यूट्रस होता है उस केस में हार्मोन की वजह से ये जो एंडोमेट्रियम होती है, एंडोमेट्रियम वैसे बहुत थिक होती है, जिसकी वजह से जाइगोट यहाँ पे इम्प्लांट हो जाता है और नौ महीने तक रहता है। अगर इन हार्मोन्स की वजह से ये जो पिल्स ली जाती हैं, इसीलिए जो ओरल पिल्स ज्यादातर लोग लेते हैं, अगर मींस इनिशियल स्टेज में अगर ओरल पिल्स ज्यादा ले ली गई तो उस कंडीशन में होता क्या है कि बहुत सारी फीमेल्स बाद में प्रेग्नेंट मींस कंसीविंग नहीं कर पाती। उसके पीछे की वजह क्या है, उस हार्मोनल पिल्स की वजह से उनकी जो एंडोमेट्रियम है, एंडोमेट्रियम पतली रह जाती है, ये थिक नहीं हो पाती, जिसकी वजह से समस्या क्या आती है कि मींस फर्टिलाइजेशन तो होता है, फर्टिलाइजेशन हुआ भी होता है, मैचुरेशन भी होता है, फर्टिलाइजेशन भी होता है, लेकिन जब इम्प्लांटेशन होता है, कहते हैं प्रेगनेंसी हुई लेकिन प्रेगनेंसी रुकी नहीं, अब ऑटो एबॉर्ट हो जाता है। कई बार तो पता ही नहीं चलता कि प्रेगनेंसी हुई भी है और कब एबॉर्ट हो गई। उसके पीछे ये बहुत बड़ा साइड इफेक्ट है किसका, ओरल पिल्स का, राइट। तो इसी ये मेन प्रॉब्लम्स होती हैं ओरल पिल्स की। और भी कुछ जैसे स्टरलाइजेशन प्रोसेस है। स्टरलाइजेशन प्रोसेस दो तरीके से, मेल्स की बात करें तो मेल्स में वैसेक्टोमी होती है, जिसको बोलते हैं क्या, वैसेक्टोमी। कैसे करते हैं वैसेक्टोमी में? वैसेक्टोमी में जो पाइप होती है, जो पाइप होती है, देखो ध्यान से, ये टेस्टिस है, देखो ये टेस्टिस है, राइट। ये टेस्टिस, इस टेस्टिस से स्पर्म निकलेगा इधर जाएगा, इस टेस्टिस से स्पर्म निकलता है इधर जाता है, और फाइनली स्पर्म ऐसे होते हुए ये पीनस के रास्ते से बाहर इजाकुलेशन होता है, राइट। अब यहाँ पे क्या करते हैं वैसेक्टोमी में, ये जो वास डिफरेंस है, जो पाइप है जो स्पर्म को ले जाती है टेस्टिस से पेनस तक, इसको कट कर देते हैं, बीच से कट कर देते हैं और इधर एक गांठ लगा देते हैं, इधर एक गांठ लगा देते हैं। ये तो एक टेस्टिस की बात हुई, इधर एक कट लगा देते हैं, इधर एक गांठ लगा दिया, इधर एक गांठ लगा दिया। इसी को हिंदी भाषा में नसबंदी बोलते हैं। कुछ मिनट्स का ही काम होता है, है ना। आजकल तो लेजर टेक्निक आ गई है, लेजर से काम करते हैं। बेसिकली यहाँ पे कट लगाया, है ना, देखो ध्यान से, हम्म देखो एक कट यहाँ पे, एक कट यहाँ पे, इस पाइप को ऊपर की तरफ, इसको इधर, इसको इधर, इसको इधर, इस तरीके से बांध दिया, ठीक। ये तो वैसेक्टोमी हो गई। दूसरा फीमेल्स की बात करें, इसमें ट्यूबेक्टोमी होती है। ये जो ट्यूब होती है, देखो यहाँ पे ये ओवरी है, ये ओवरी इधर से ओवा रिलीज करती है फेलोपियन ट्यूब में, सेम केस यहाँ पे भी फेलोपियन ट्यूब में। तो ये इसमें क्या करते हैं, जो ट्यूब, जो पाइपलाइन भाई स्पर्म ले जाती है उसको कट कर देते, कट करके बांध देते, तो वैसेक्टोमी, क्योंकि उसका नाम वास डिफरेंस है, है ना। और यहाँ पे फेलोपियन ट्यूब है, क्योंकि इसका ये ट्यूब है तो फेलोपियन ट्यूब को कट कर देते हैं, इसीलिए इसका नाम पड़ा ट्यूबेक्टोमी। ट्यूबेक्टोमी तो फेलोपियन ट्यूब को दो जगह से कट कर दिया और बांध दिया है, देखो, जिसकी वजह से यहां से ओवा रिलीज तो होगा, लेकिन रिलीज होने के बाद फेलोपियन ट्यूब में नहीं पहुंचेगा, जिसकी वजह से इधर से स्पर्म जब आएगा तो उसके साथ उसका कहीं पे भी कहीं सामना नहीं होगा, कहीं पर भी मिलन नहीं होगा, जिसकी वजह से क्या होगा, प्रेगनेंसी कभी नहीं होगी, राइट। तो इस मेथड को बोलते हैं ट्यूबेक्टोमी। तो मेल्स में बात करें, मेल्स में तो उसको बोलते हैं वैसेक्टोमी, ध्यान रहे उसको बोलेंगे वैसेक्टोमी। फीमेल्स की बात करें तो इसमें बोलते हैं ट्यूबेक्टोमी, ओके। तो ये कुछ इसको मेथड मींस ये स्टरलाइजेशन मेथड मींस इसमें कोई चांस ही नहीं, जब स्पर्म और ओवा ही नहीं पहुंचेंगे एक दूसरे के पास तो प्रेगनेंसी के कोई चांस नहीं है। तो ये यहाँ पे खत्म होता है। आगे के लेक्चर्स कल हम लोग बाकी के टॉपिक के बारे में बात करेंगे। यहाँ पे कोई कंफ्यूजन हो तो बताओ, यहाँ तक कोई कंफ्यूजन हो तो बताओ, और जरा अपने साथ के लोगों को शेयर और सब्सक्राइब करो। बताओ भाई कोई डाउट? चलो भाई कोई डाउट नहीं है ना, कुछ डाउट हो तो कमेंट करके पूछ लेना, बाकी शेयर सब्सक्राइब करो, कोई इशू हो तो बताना। Bye bye.